Good morning students, my name धीरज शर्मा, science teacher, government senior secondary school पानोकी, कपूथला Students, असी class 10th दा, पहला chapter, science vision आल संबंदित, chemical reactions and equations, रसायनिक कर्यामा अते समी करन, पढ़ दे बैस उस दा, असी पहला पार्ट बच्चेओं पढ़ चुके हैं, अज जसी पार्ट दूसरा पढ़ना है गाया असी बच्चेओं कल पार्ट दे बैच, chemical changes दे बारे गल कीती सी, जिवें की milk change उन्दा प्रकट, digestion of food is also a chemical change, photosynthesis in plants is also a chemical change एक कुछ अपा chemical change करना तो बार फिर chemical reactions देखियां सी गया, chemical reaction देविच chemical formula कित्दा बनाए जान दे हो देखे सी के, फिर इस तो इलावा आसी chemical equations बना तो बाद chemical equation बैलेंस कित्दा करना है, आज बच्चेओं आपा नहीं छेड़ना है बच्चेओं अगे अपा सिरफ numerical digit जड़ लगा के hit and trial method देना, बैलेंस कार सकते सी, अज बच्चेओं सी different types of reactions, अलग अलग प्रकार दियां, जड़ी रसायनिक कर्यामा या, ओधे बारे बच्चेओं होना सी पढ़ना है, जड़ी types of chemical reactions, रसायनिक कर्यामा दियां किस्मा, तब बच्चेओं सब तो पहला सा decol जड़ी रसायनिक कर्यासी पढ़ां गयों होगी, combination reaction, then decomposition reaction, जब बीच, combination अपब बूल दे, सन्योजन कर्या, combine होना, जड़ना, decomposition reaction, अपकटन कर्या, मलब टुटना, number 30 रहते, exothermik या endothermik, exo, कल भी अपगाल कीती सी की, exo मतलब, ताप, निकासी कर्या, exit, endo, मलब enter, ताप, सोखी क absorb करन वाली कर्या, then displacement reaction, जिननों पर विस्थापन कर्या भी बोल दे है, पंजमा double displacement reaction, या 12 विस्थापन कर्या, छे मी oxidation and reduction, oxidation, oxy करन, reduction बंजा भी लगू करन, जिसनों असी combined redox reaction भी बोल दे है, ताप बच्चों अच्छे reactions अपा आज पढ़निया हैं, पुरी detail दे विच सब्सक्राइब, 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 पहली reaction जिल्या असी देखनी हैं, बच्चों है कि combination reaction, ता इस्थे तुसी देख साकते हैं, combination reaction ओ रियक्चन हैं बच्चों, जो दो जा दो तो वद अभी कारक, मतलब reactants, करया करके, जा जोड़के, एक उतपाद बनाऊन, उस के रियानों सी सन्योजन के रिया, या combination reaction बोल देखेंगें, मतलब अभी कारक दो या दो तो वद हो साकते हैं, लेकिन जड़ा प्रोड़क्ट बनूगा, जड़ा उतपाद बनूगा, वो सिरफ एक ही बनना चाहिदा है, इत्थे जिमे की उदारन भी तुई देख साकते हो एजमा बी, एज एजमा बी दो अभी कारक ने जो की रियक्ट कीते हैं या तै C बन गया, तो अभी कारक रियक्ट करके एक प्रोड़क्ट जुद बन्धा होवे, एक उत्पाद बन्धा होवे, जही रियक्शन उसी, combination reaction थे सन्योजन के रहे आख रहे हैं, यही होरुदार जिड़े हैगे वो इत्य हैगा nitrogen gas थे hydrogen gas ते उत्पाद जिड़ा बंदा पया वो कल्ला एक बंदा पया जिड़ा ना हैगा ammonia यह जो रियक्षिन अपा बैलन्स कार लन दे सीगे ता कुछ इस परकार्दी हो जाने सी N2 प्लस 3H2 gives you 2NH3 ते अरे विच क्योंकि product एक बंदा पया जिड़े reacting सीगे और 2 सीगे तो 2 या 2 तो वद रियक्षिन जो रियक्षि कर दे अभिकारक क्या कर देखे या एक ही उत्पाद बनाओन उस क्यानों उसी सन्योजन किरेया कहने है इत्दले पासे अभिकारक उत्पाद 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 उछी देख साकए हैं बच्चों स जोड़के एक उत्पाद बनाओं उसके रियान वासी सन्योजन के रहा है या combination reaction बच्चों बोल दें जिमें कि magnesium plus oxygen gives you magnesium oxide काल भी अपायरे बारे चर्चा भी किती सी magnesium plus oxygen gas gives you magnesium oxide 2Mg plus O2 gives you 2Mg O इत्थे भी तुझी देख साकते हो अभी कारक जिड़े है बच्चों या reactant ताड़े को दोने magnesium ते oxygen ते product जिड़ा बांदा पया हो सिरफ एक ही बांदा पया हो ता ना है बच्चों magnesium oxide में उमीदा बच्चों तानो combination reaction की होंदी है समल लागी होएगी combination reaction शब्द बच्चों सोनो combine मला दो या दो तो वाद चीज़ा जोड़ जान दिया या combine हो जान दिया ते एक ही उतपाद बने एक ही चीज़ बने नेक्स्ट बच्चों असी एधी होर हो दा अरण देखन वाले है जी में की burning of coal कोईले दे वेच जादा तार बच्चों carbon ही होंदी है ते कल वी दास चुके से कि जदो भी किसे चीज़ नो अग लगाने है ता oxygen जड़ा है oxygen gas जीड़ी हो supporter of the combustion है बिना oxygen gas ही मजूदगी वेच उसी अट्मी कलाश चे किरया भी कीती हुई है कि आग जीड़ी है उन नहीं लाग साकती oxygen gas होगी ताहीं किसे सबस्टांस नो आग लगनी है ता इसे करके C plus O2 जो दोनों चीज़ रियक्ट कार दिया ता CO2 carbon dioxide gas बांग दिया एथे S दा मतलब solid G दा मतलब gas दूसरी जड़ी ए देखो बच्चो एक एक ही बन रहा, रियक्टेंट जिड़े सी कियो दो या दो तो वद हो सकते है ताह जही किरया नो असी combination reaction बोल दे हैंगे है in a simple language we can say that when two or more substances, elements or compounds combine to form a single product, the reactions are called combination reaction ताह पचार हो दारना कार लेंगे है एननो बच्चे तुसी याद रखना होन आते ही देख साथ ने 2H2 प्लस O2 ए रियक्टेंट है, ते H2O जिड़ा बनेया, वो product बनेया, सिरफ एक ही product आ, water, कोई होल प्रोड़क्ट नाल नहीं बन दा भेया, ताह जही reaction नो असी combination reaction बोल दे हैंगे बच्चे ओ, combination reaction जड़िया होंदी है ना, जाधा अतार, सारी यां combination reaction नहीं पर जाधा अतार combination reaction जड़िया होंदी है, ओ, exothermic reaction होंदी है exothermica दा मतलब बच्चे ओ, बार निकलना, exit, थर्म दा मतलब ताप सिगा लेकिन अप आइथे energy लेके चलना आगे मतलब ज़ो कोई किसे भी reaction दे विच्चो energy अगर बार निकले होनो energy चाहे light दी form चो होवे चाहे heat दी form चो होवे अगर कुछ ना कुछ energy बार निकल दी पही हा तो असी उस reaction नो कमांगे exothermic reaction अगर बच्चो ज़ो असी carbon नो आग लगा मांगे कोईले नो आगर लगाने हा तो अनो पता हो ले विच्चो ताप उर्जा भी निकल दी है ते परकाशी उर्जा मतलब light energy भी निकल दी है ते बिल्कुल बच्चो light दे नाल नाल heat energy भी निकल दी है तो एस कार के जड़ी burning of cola ओ combination reaction दे नाल नाल एक exothermic reaction भी है इरे बारे भी अपाग के चर्चा कर नहीं है और more example of combination reaction and exothermic reaction सनेयोजन के रहा ते ताप निकासी के रहा जिद्धा की CAO, quick lime, calcium, oxide, plus water जड़ो अपा चुनने नो बच्चे ओ पाणी रेवेच पारन नहीं है था calcium hydroxide था बांदा पर नहीं नाल नाल एक large amount of heat था पूर्जा बहुत बांदी है यह थे तोसी देखूंगे भी करेया भी था उन दखाई जाओगी था CAO जिन्नों पंजाबी जैसी अन बुझया चुननना या फिर calcium oxide बोलने है थे CAO H twice जिन्नों slaked lime, lime water, calcium hydroxide, English देवेच थे पंजाबी जैसनों बुझया होया चुनना बोल दे है गया बच्चेओ तावन बच्चेओं क्योंकि product था एक ही बढ़ेया लेकिन reactants अट देगो दो सी प्रोड़क्ट एक अजडी reaction है एक combination reaction दे नाल नाल क्योंकि हीट भी बहुत जादा मात्रा वेचे निकल दी पही है एक combination दे नाल नाल exothermic reaction भी है एक्जो दा मतलब बार निकलना एक्जट थर्म दा मतलब वैसे था था थाम दा मतलब हुंदा हीट पर इच्थे अपप लेके चलना कोई वी किसे भी तरह दी कोई energy अगर बार निकल दी पहुंच होँए चाहे ओफ एनर्जी जेली है लाइट दी फॉंच होँबे ता हीट इधर बार निकल दी पही ता है reaction combination भी है प्लस एक्जो थर्मिक रेक्शन भी है इते ता डिकताब वेच भी बचवे पिच्चर बनी हुई है कि जदो सी calcium oxide नो पानी दे वेचे पाईए ते फिर अगर अगर साथे को हैगा तो बीकर नो बारो हाथ लगाईए तो बीकर पुर जो heat निकासी मतलब बार निकल ना तो ओर असाइनी करिया जिस विच उत्पाता बनन पर उत्पाता दे बनन दे नाल नाल ताप उर्जा भी पैदा होवे या किसे भी तरह दी कोई उर्जा पैदा होवे जही reaction हो सी exothermic reaction या ताप निकासी करिया बच्चे वो बोल दे इते त तोलुके उर्जा बार निकल दी पर तो ही देखो कि इस गी जड़ी है ओर निकल दी पर हैगी जिदे नाल अपड कह सकते हैं कि यह ताप निकासी करिया आसी प्राइब है आसी पांड में पए हैं ताकि यह चूनने मिक्स्चर आ भी ठंडा रव ज्यादा गरम नाल g आईव तुर देख साकरे हो किनना जादा और जो जड़ी हेगी है ता आप जिला और निकलदा पया है तुसी यथे देख साकरे हो बच्यों काफी ज्यादा मात्रा देवे जड़ी ता आप और बांदा पया जिडि बाद चीज बनी को calcium hydroxide बनी पर तो यह थे हो ना बरतन दा हाल देख साकरे हूं Even inside of a cold water bath the plastic melts in some places दिजड़ा plastic दे विच अपा चूरना पाया सी ओ plastic भी देखो तुझी पिगल गया है दा इस experiment नो बच्यों बहुत आंदे नाल करना है दे आपक दी मजूदगी दे विच करना है इस reaction दे विच अपा की देख्या कि calcium oxide हो ही जड़ी reaction दो पहला भी देख चुके calcium oxide दे विच दो असी पाणी पानने है तो calcium hydroxide बुझे आ होया चूरना दे नाल नाल heat मतलब large amount of energy या heat energy उप पैदा हों दी है ता जही reaction उसी exothermik या ताप निकासी करया बोल दे है जिदे विच उतपाद ता बनन पर उतपाद दे बनन दे नाल नाल ताप उर्जा भी पैदा हों दी बही है यह जड़ी example हैगी यह exothermik दे नाल नाल combination reaction भी हैगी क्योंकि इच प्रोड़क्ट सिरफ एक बांद आपया ता में उमीदा बच्चों ता अनुए reaction ते करया पूरी समझ लागई होवेगी next बच्चों असी अगर आगए देखिए the example of exothermik reaction ताप निकासी करया मा दिया होरुदारण असी देखन वाले है सा करया जिडिया जला असी food खाद आया food तो जिडिया energy लेनी है उसनो असी बोल दे रैस्पिरेशन या सा करया ओ भी एक ताप निकासी करया साथे शरीर दे सेल्ला विच जो दो ग्लुकोस ऑक्सिजन नाल करेया करता है ता उर्जा पैदा होंदी है इही उर्जा जड़ी पैदा होई है एटीपी दी फॉर्म चे अडिनोसीन ट्राइफोस्वेड दी फॉर्म दे विच इसनों असी वख वख साथा जड़ा शरीर आओ यूज करता है वख वख कार जा दे ले जिमें कि मैं बोल्दा प्याया या मेरे शरीर दा ताप माननों मेंटेन रखां दे ले इसनों हीट अनर्जी भी जड़ी है वो पैदा कर नहीं पैदी ता सा करेया जड़ी की ग्लूकोस प्लस ऑक्सिजन क्योंकि आसी जड़ो सा लेने है साड़े अंदर ऑक्सिजन गैस जा दनने है वाटर वाटर अगर साड़ी बॉड़ी दे विच कमी है पानी तो अब्सॉर्ब कर ले जाओगा या फिस्वेट या यूरीन दी फॉर्म चे बाहर निकल जोगा ते लार्ज माउंट अफ एनर्जी ओही एटीपी दी फॉर्म दे विच जड़ी एनर्जी हो पैदा ह पाई है ता बर्निक आफ नेचूरल गैस अगा तुसी नेचूरल गैस था नो पता हो ये CH4 जीड़ी है बच्चेयों मिधेन बॉल देया बायो गैस भी बोल देया नो गोपबर गैस भी बोल देया था तो ये होगिए ता CH4 प्लस ओक्सिजन जिना जड़ो ये रियक्शिन क हीट इस प्रड्यूस्ट हीट वी ते लाइट एनर्जी वी जिडिया हो पैदा हों दिया था इवी एदे विच उत्पाद देखो दोनों कि रहें देखो उत्पाद देखो उत्पाद था दो बांदे पर एकार्मन डाय उकसाड थे वाट था इसकर के इसनों सी combination reaction था नहीं कमाँगे लेकिन एदे विच एनर्जी पैदा हो रही है इसकर के इसनों सी ताप निकासी के रहा जरूर बोल दमाँगे ता इसकर के दोनों रियक्शना जिलिया है ओ एक्जोथर्मिक रियक्शन है बनस्पती पदार था था दी अप कटन के रहा दे नतीजे वजो कमपोस्ट बनना दा बनना भी ताप निकासी के रहा दी ही उदारन है दा डीकमपोजीशन ओफ वेजिटेबल मैटर इंटु कमपोस्ट इस अल्सपल ऑफ एक्जोथर्मिक रियक्शन हुन बच्चेयों जडे साथे सबजियां दी रहा दुखूं दा फाल दे जडे कमपोस्टिंग दे लेवर मी कमपोस्टिंग गंड्रोय भी आर्थमों भी छाड़ देए ता होली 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 अपकटन के रहा होके होजान दी है तो ओधा कमपोस्ट बान जन्दा मलड़ बान जन्दा जेदे नाल साथी मिट्टी दी जड़ी उपजाव शक्तिया वह होर ज् जिड़ी के रहा हो भी एक ताप निकासी के रहा हो जो भी जड़ा हीट एनर्जी आ या वो पैदा हुंदी होएगी बज्चयो ता एक उदार नासी जड़ो ताटी बुक्दे बीच भी देती हो या एक्जोथर्मिक रियक्शन नीए तो ये गंबिनेशन रियक्शन दिया अगली जड़ी अबाँ बच्चयो रियक्शन पाण्ड या 3 रियेक्शिण आपकटन केरेया अब कटन केरेया बच्चयो तें तरह दीया लेकिन की देके ताप देके कोई ना कोई उर्जा ज़रूर देनी पऊग गो ता एक converted to B plus C with the help of heat ता जही रियक्शन उसी thermal decomposition या ताप अपकट अनके रहा है कहा रहा है एंज ही साध्य को जिड़ी तीसरी अपकट अनके रहा है कि electrical decomposition या जिननों सी electrolysis भी बोल देया बिजले ही अपकट अनके रहा है एदे वेच आपा बिजली दी मदद देनाल electrolysis दा मतलब यह है कि जिड़े अभी का रहा है का हूँ एक का ते जिड़े साध्य को प्रोडक्ट बांदे पर या उत्पाद बांदे पर दो या दो नालों जादा हो साकते है ता अपका कह साकते है कि decomposition reaction जिड़ी है और combination reaction दा बिल्कुल उल्टा है क्यों क्योंकि हो दे विचे reactants आनो दो या दो नालों जादा चाहिए हों दे या ते product उत्पे बांदा सीगा सिरफ एक इत्थे reactants आनो एक चाहिए है ते product इत्पे बांदांगे दो या दो नालों जादा ता दूसरी गाल क्योंकि असारिया अप that reaction ना कीती आँ फोटो चाहें लैक ट्रीक हो ज़वे औसी कुछ न 22 ऊर्जा दिती है चाहे उ ताप ऊर्जा दिती चाहें हो लाइत दी चाहे अपा बिजली दी फॉर्म चे दित्ती है क्योंकि असी उर्जा दित्ती है इस किरिया नो कराम दे लई ता अजेही किरिया नो असी endothermik या फिर ताप सोखी किरिया भी केंदे हैं ताँ डीकंपोजिशन करेया है कि जिस करेया विच एक अभिकारक दा अपकटन करके दो जा दो तो वद उतपाद पैदा होन जही करेया नूँँ अपकटन करेया केंदे हनु ताप सिरफ इते heat ही नहीं है अप अनर्जी जड़ी है वो एब्जॉर्ब हुं धी पही ही, अनर्जी तेन तरह देटेए आप दनना पहे है, ताप न्यद करेश्च अन्यार खिली रीफॉर्म रुलाल्ग लीफॉर्म भी, बोल दें तापनों जिनने सोख ले एंडो थर्मिक रियक्शन नेक्स्ट बच्चों असी देख दे थर्मल डीकंपोजिशन सब तो डीकंपोजिशन चे सब पाठा थर्मल थर्मल बला तापनी मदद दे नाल किसे अभिकारक नो तोड के उत्पाद बनाने एथे बच्चों तुसी देख साकने हैं आपा वीडियो भी देखांगे ता आपा करण की लगियां सी लेड नाइट्रेट नो पीबी अनो थरी ट्वाइस एस नो गरम करके पीबी यो बनाएगा लेड ऑकसाइड अनो टू बनेगा नाइट्रोजन डाइओकसाइड जो की पूरे रांग दा ब्राउन फ्यूम्स निकल तो उसी देख सकने हो यह जड़े ब्राउन रांग दे फ्यूम्स निकल दे पर, फ्यूम्स मला जड़े वेपर निकल ले पर यह ओ आपनो टू गैस दाई है तो ओक्सिदन गैस भी निकलेगे यही उन्हों पर वीडियो देखने हैं, उक्षिन गैस बच्चों तो आनू पदा ही है कि यह कमशन दा सुपोर्टर है, आग लगान चो हो, हल्प कारदा, तो इत्थे सानू अपा लेड नाइट्रेट लेया है, पीबी एन नो थी ट्वाइस, एद्धा साध्य कोल डबेच हु बर्नर है गया, टेस्ट्यूब होल्डर, टेस्ट्यूब स्पैचूला वगारा यह सानी है, चीज़ा बच्चों साथे को मुझूद हुनिया लेब ओर्टरीज देविच ता असी की करना है, कि थोड़ा जया स्पैचूला दी मदद दे नाला, थी थोड़ा जया पीबी एन ट्वाइस मतलों लेड नाइट्रीट नो अपनी टेस्ट्यूब देविच पाला, तो उसी रांग देख साकते हों, पीबी एन नो थी ट्वाइस दा वाइटिश कलर दा होंदा बच्चे हो है, ता एक अगर बत्ती लेल लेनी है, अगर बत्ती हो ता अंदस्रा हैंगे हो कि वो दा अप यो किते होना जाके, ओक्सिजन गैस दी प्रैजन्स नो डिटेक्ट करने लिए अपा देखांगे, पीबी एन नो थी टोटके, पीबी ओ लेड आउक्साइड, अनो टू नाइट्रोजन डाइओक्साइड ते ऑक्सिजन देविच टोटेगी, ओक्सिजन गैस ज शरू किता है, थर्मल डीकंपोजिशन करन लाग गये, तो तुसी देखोंगे, होली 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 यह जदो अपसी गरम कर दे पहे हैं तो इदा जड़ा रांगा वो बदलना शरू हो जड़ा, जिदा इदा इसनो हीट करा मगने, दूसरे पास से ऐसी अब अपनी अगर बत्ति जड़ा के मैं बुझा लेया है तो जड़ा नहीं चलाना, थोड़ा ज़ा के छाड लेया, तो तो इदेखोंगे जड़ा वाइड रांग सीगा, होन वो ब्राउनिश जा हो लाग गया, यह ब्राउनिश बच्चियों ताम हो लाग गया, क्योंकि देविचे NO2 जड़े यह ग oxygen gas करके, क्योंकि oxygen gas is the supporter of combustion, अगर बत्ती थे थोड़ी अगता पहले ही लगी होई सेगी, लेकिन oxygen gas ने उस अगनों होर जड़ा ब्राइट कार देता, ता अपा एथो दी detection कर लेगी, कि oxygen gas जड़ी है, ओहो पैदा हो रही है, एथे थे थे आना देखोंगे ता test tube दे विच्च ब्राउनिश कलर दी होर गैस निकल दी पही है, ओह जड़ी ब्राउनिश कलर दी गैस है गिया, ओह है कि nitrogen dioxide gas, NO2, ता आओ देखों तुझी देख साकते, NO2 gas जड़ी है, ओह फ्यूम्स बनके बार निकल दे पहे है, ता lead nitrate तो lead oxide ओह विच्चे ही है, salt जड़ा बने हा, nitrogen dioxide, brown f oxygen gas जड़ी की help कर दी पही है, अगर बत्ती नूँ होर ज़्यादा bright combustion हों दे विच, ता इस आड़े को जड़ी reaction सी, थर्मल डीकंपोजिशन रियक्शन सी, बच्चेव, मैंनो मीदा किता अनुए सारी reaction सामल लाग गी होगी, next reaction साड़े को हैगी है, बच्चेव, FESO 4.7H2O, hydrous ferrous sulfate जो की हरे रांग दा होंदा बच्चेव, इसनों सी जड़ो गरम कर दे हैं, and hydrous ferrous sulfate जो की wide रांग दा ते साथ H2O जिड़े हैं, वो अलाग हो जड़े, फेज एकर असी further FESO 4 नों heat कर दे हैं, तो ferric oxide जो की reddish brown कलर दा होंदा जिदा की जांग दा रांग होंदा साथ डेकोल greenish color दा हैं, इसनों असी चटके test tube दे विच पाले हैं, बच्चेव, अंदेनाल gloves वगएरा, proper precaution है कि reaction जड़ी है, lab दे विच आसी test नों perform कर दे हैं, holy holy ऐसी देखांगे कि यह जड़े green रांगा बच्चेव, ओड़ चुका है, ओड़े के whitish color दे विच हो चुका whitish color क्यों हो, क्योंकि वो FESO4 बान चुका, अन्हाइड्रस हो गया, विच पानी दी मातरा सी गी, 7H2O दी जड़े water molecules, water of crystallization दी ओड़ चुका है, ओड़े colorless हो गया, FESO4 दे जड़े रांगा हो वाइट हो चुका, फर्दर जिरो इसनों सी, एच्ट तुह दे देख साका है जड़े water whippers जड़े और test tube दे नाल लगे होया, मलब पानी जड़ा उड़ चुका, जिफ दुबारा तो पानी बाद मंगे दा रंग फे दुबारा तो हरा हो जाबेगा, फर्दर जिकर अफिया FESO4 दे दा हीट कर दे रमांगे, ता इदे विच्चो gases निकलनी है, SO2 ते SO3, इसनों अगर तोसी स्मेल लेनी तो दूरों लेनी है, बच्चो यह बर्निंग सलफर दी स्मेल होईगी, जादा देता के स्मेल सादेली हानी कारक हो साकती है, तो इसकर के एजड़ा एक्सपेरिमेंट होंदा भे इनों खुलने वेच करना है, ता कि जड़ी गैस आओ ओड़ भी जाबे, ते लास्ट वेच जिला सादेकोल प्रोड़क्ट बनेगा, तो Fe2O3 तुसी यह थे देख साकते हो, फैरिक ऑक्साइड के हो जया, रैडिश ब्राउन रांग दा, वो बन गया पता आर्थ, ता FeSO4 एक ही रियक्टेंट हा रियक्टेंट एक का, लेकिन प्रोड़ प्रोड़ाम रियक्शन रियक्शन क्योंकि इसनो सी तोड़या हीट दी मदद देना ता एक रियक्शन चीड़िया थर्मल डीकम्पोजिशन रियक्शन आने थे, एंडो थर्मिक रियक्शन भी है, क्योंकि एक ताप जिदावा, FeSO4 शोखदा पे आया, एब्जॉब करदा प्याता एक ताप सोखी के रहा एंडो थर्मिक रियक्शन भी है क्या हम आँगे इसनों नेक्स्ट बच्चो फोटो डीकंपोजिशन रियक्शन भी फोटो लाइसिस बोल दे हैं उसनों अगर सनलाइट दे विच रखांगे ताँ एजी अलाग हो जाएगा बी आटू अलाग हो गया एदे विच रियक्टन देखो दोनों पासे रियक्टन एक एक का लेकिन प्रोड़क्ट दो बान दे भाया ताँ एवी ज़ी रियक्शन और डीकंपोजिशन रियक्शन आप पर क्योंकि एइस दे विच ज़ी ऐसी ऊर्जा दितती ऑप फोटो मतलब लाइट दी प्रेजंस जडितती होई है ताँ इसनों असी फोटो डीकंपोजिशन रियक्शन बोलागे अज यहां रियक्शन बच्चों उसी ब्लैक और वाइट फोटोग्राफिस दे विच यूज कर दे हुंदे सिगे तुसी देख सकते हो डीकंपोजीशन रियक्शन जिसनों सी फोटोलाइसिस बोल दे हैं तहां एदे वेच साब तो पहला दा असी सिल्वल को राइड नो जो असी तुपे राख दने या एजी सीयल नो जे कर अपा चाइना डिश दे विच पाके तुपे राख दने तो जो दो असते उते तुप पाएगी एजी सीयल दा रांग वाइट होंदा बच्चो लेकिन होली होली एदा जड़ा रांग आओ तुसी देखूंगे वो ग्रे कलर दा हो चुका है थोड़ा ब्लैकेश रांग एदा जड़ा ओ आ चुका है यह क्यों हो आया क्योंकि A, G, C, L जो की सॉल्यड सी गा सूरज दी रोशनी देविच और टोट गया बच्चो डिकम्पोज हो गया A, G थे C, L2 देविच इन्जी A, G, BR भी जिड़ा या और टोट के A, G, BR2 देविच कनवर्ट हो गया जही reaction नो बच्चो असी photo decomposition reaction बोल दे, photolysis या प्रकाशी अपकटन के रहा, इस दा अपयोग असी black and white photography दे विच कर दे है गया, next बच्चो इलेक्ट्रिकल decomposition reaction बिजले ही अपकटन के रहा, इस दे विच बच्चो अपानी दा बिजले ही अपकटन करके hydrogen gas थे oxygen gas बनावागे, hydrogen cathode बनेगी, oxygen जिली हा, और अनोर ते बनेगी, इसनों याद करना था बच्चो एक तरीका है, एडे तो oxygen, एडे तो अनोर, एडे तो अद्धी, क्योंकि ये अद्धी मात्रा दे विच बनेगी, hydrogen gas, oxygen gas तो दुगणी मात्रा विच उतपन हों दी है, पाव 2 रेशो वान, मतलब ह hydrogen दुगणी, ते oxygen अद्धी, तुसी जरो reaction भी बैलांस भी करूंगे, तो H2 दे मोरे 2 लगदा हो है, मतलब hydrogen दुगणी मात्रा च बनेगी, लेकिन oxygen जिडी है, ओ सिंगल अमोर च ही बनेगी, ते तुसी reaction भी देख साकने है, विच बिजली दी मदना तोड़ दे पाए है, तो इस दे वेच सेट अप कुछ असी इस तरीक के नल कीता है, कि लेक्ट्रोड लगा या हो या बैटरी दा positive terminal दे negative terminal दे नाल, जिड़ा ता positive terminal है, उस रोड नो पा बूलनांगे है, नोड, जिड़ा negative terminal है, उसनो असी बूलनांगे cathode, ता अनोड वली साइड तो oxygen gas बनेगी, ते के थोड़ वली साइड hydrogen gas बनेगी, आसी पानी दे नालना थोड़ा जा acid दे वेच पादना हैगा, ता कि क्योंकि पानी जिड़ा बच्यों एक bad conductor of electricity होनना है, ता उसनो एक चंगा conductor बनान दे लए, चालक बदिया बनान दे लए, उस दे वेच थोड़ा जा acid जरूर पादना ह फिर आसी test tube पूरी पारके, उसनो invert करके ता कि अधर वेच कोई air bubble ना आवे, अपनी electrodes दे उपड़ टका लणिया है, होली होली जिड़ा असी reaction होन दमागे, ता gases बननिया शुरू हो जणिया, gases जिरे वेच दुगणी मातरा वेच खाली जगा हो गई, उसनो आसी बोलांगे क की ओध्ते hydrogen हा, मालोoh cathode वली side, hydrogen होएगी, hydrogen तो दूसरे वाले पास है, जित्दर amount काटा, तो देखो इद्दर ले पास है, जित्दर जाली जगा, जित्दर जाला है, उदधर hydrogen है, जित्दर अधिया amount, उद्दर अधिया अधिया तो अधिया तो, अनोड अधिया तो oxygen gas हो, ते आड़े तो oxygen हो जड़ी oxygen gas दी जगर आसी test करना तो दे मुरे अगर अगर बत्ती लाज़ी यह तो अगर बत्ती जड़ी यह उसाधी ओ ब्राइट फ्लेम हो जनदी यह तो सानु पता चाल जाएगा कि ओ oxygen gas हा ते hydrogen gas दी अगर प्रेजनस असी देखनी है तो उसदे मुरे अगर असी match stick लेके जावांगे तो ओ एक pop sound दे नाल जड़ी यह वो बर्न करेगी आवाज आएगी pop sound दी हो साधा था था अनु ब्लू फिलेम भी नजर आजवे मिन उमीदा बच्चो था अनु ए लेक्ट्रिकल डीकंपोजिशन रियक्शन भी समझ लाग गई हो बैकि next है कि बच्चो साधे को displacement reaction जिरे विच Fe plus Cu SO4 give you Fe SO4 plus Cu लोहा जिड़ा है कॉपर सलफेड दे विचो कॉपर नु विस्थापित करके आप कॉपर दी जगाते आ चुका Fe SO4 plus Cu कॉपर सलफेड जिड़ा हुनदा ब्लू कलर दा Fe SO4 जिड़ा हुनदा बच्चो ग्रीन कलर दा हुनदा आइरनने कॉपर नु कीए किता बंच यो विस्थापित कार देता क्यों कयों क्योंकि जटा लोहा यार तामबेट rouव boss जयदा किरेशील य興्दॐ ज्यादा किरेशील होन कारण टांबे न उस दे कोल दे बिच्चों मला कॉपर सलफेड दे बिच्चों लोहे ने विस्था पितकार देता इत्थे तुसी रियक्शन भी देख साकते हूँ आपकोपर सलफेड दा सल्यूशन अपने कॉनिकल फ्लाक्स दे बिच पाला कॉनिकल फ्लाक्स चे पानतो बाद बच्चे हो असी उस दे विच एदा आईरन नेल जीडी शीकी साधे खूल उसनों ता गेदी मदद दे नाल आईरन मला ये लोहा हो गया लोहे नों असी ता ओधे विच कॉपपर सल्फेड सल्यूशन दे विच पाल दता फे कुछ थोड़ी टैम बाद हो रियक्शन हो दित्थी ता तुसी देख साकते हो पहला रांग होदा सीगा दो पहले रांग हो देख स्थी ब्ली कलर दा सीगः कॉपपर सल्फेड दा चौबी के एंटया बाद जीडा ओदा रांग हो ग्रीन ho चुकखा ते जीडी नेल हो दे उत्ते ताम Cathy पाँ चेपक चुका हैगा तो एदे विच हुंदा की पेया की A प्लस B C ता जेकर A जादा रियक्टिवा B मैटल तो ता A ने B नू रिप्लेस करता B एक अला हो गया तो A जिडिया और C रे नाल बैठ चुकी है एही रियक्शन है थे ता नो समझाए गई है ते विस्थापन किरिया दी उदारं सी बच्चे वो रहे दी विस्थापन किरिया दी उदारं तो आपनी बुक चो देख साकते हो जिंक जिड़ा कॉपऑर नालो ज्यादा रियक्टिव होन करके कॉप पनुफे विस्थापित करके PBCL2 ते कॉप पर देविच तब दील हो गया नेक्स साथ देको है कि बच्चो डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन दो रहा विस्थापन के रहा यह दे विच AB plus CD gives you AD plus CD B A जड़ा सीगा बच्चो H ions बन जान दे इसकार के A C दी जगाते यह C B दी जगाते चला गया जदा कि sodium sulfate plus barium chloride बन गया barium sulfate plus 2 NaCl यह दे विच बच्चो वाइट प्रेसीपिटेट भी बन दे यह अब खेपन के रहा हुंदी यहा जदे विच बेरियम सल्फेट दे चिट्टे रांग दे प्रेसीपिटेट चिड़ेया ओ बन जान दे यह साथ दे को बच्चो मैंनों मीदा बच्चो तानुए चैप्टर ए रियक्शन समल लागी जा हो ने गया थैंक्यू बच्चो